रामपुर बुशहर में अनाधिकृत निर्माण पर रोक लगाना तभी संभव होगा जब सभी विभागों का आपसी तालमेल होगा। मंगलवार को साड़ा की बैठक में सहायक नगर योजनाकार ज्योति ठाकुर ने कहा कि यदि सभी विभाग मिलकर ऐसे निर्माण को रोकने में सहयोग देंगे तो इसे रोका जा सकता है। बैठक के दौरान उन्होंने स्पष्ट किया कि साड़ा क्षेत्र के तहत किसी भी व्यक्ति को टीसीपी के बिना एनओसी के बिजली पानी के कनेक्शन न उपलब्ध करवाए जाए। एसडीएम रामपुर कार्यालय में मंगलवार को विशेष क्षेत्र विकास प्राधिकरण व जिला स्तरीय समन्वय समिति की बैठक आयोजित हुई। बैठक की अध्यक्षता साड़ा एवं जिला स्तरीय जिला समन्वय समिति के अध्यक्ष एसडीएम रामपुर सुरेंद्र मोहन ने की। बैठक में मौजूद सहायक नगर योजनाकार ज्योति ठाकुर ने वर्ष भर के आय व्यय का ब्यौरा पेश किया। साड़ा सराहन के पास सात लाख पचहत्तर हजार रुपए की राशि जमा है, जिसे विकास कार्यों पर खर्च किया जाएगा। लंबित कार्यों पर समिति अध्यक्ष ने मांगी विभागीय प्रतिक्रियाएँ। सड़क क्षेत्र सराहन की बैठक में पिछले कई मुद्दों पर चर्चा हुई, जिसमें सराहन के वार्ड नंबर चार में सीवरेज लाइन बिछाना और सीवरेज लाइन के चैम्बर के रिसाव को दुरुस्त करना रहा। इसके अलावा बस अड्डे सराहन से हवा घर तक स्ट्रीट लाइट लगाने, गार्बेज डिस्पोजल पिट्स के निर्माण करने के कार्य मुख्य रहे। साथ ही सराहन में पार्किंग निर्माण के लिए भूमि स्वीकृत करना, एंबुलेंस सड़क को पक्का करने, विशेष क्षेत्र के भीतर साइन बोर्ड और पैराफिट निर्माण करने और लंबित अनाधिकृत निर्माण के बिजली पानी के कनेक्शन को काटने के लिए विभिन्न विभागों से विचार विमर्श किया गया। समिति अध्यक्ष ने सभी विभागीय अधिकारियों से कार्यों पर जवाब तलबी भी की। समिति अध्यक्ष एसडीएम रामपुर ने सभी विभागों को निर्देश देते हुए कहा कि जितने भी लंबित कार्य पड़े हैं उन्हें जल्द से जल्द पूरा करने का प्रयास करें।